हरे कृष्णा। Richa Astro Vision में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज हम फिर से एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक पर बात करने वाले हैं और वो है कि अगर किसी व्यक्ति के birthchart में बृहस्पति ग्रह यानी कि JUPITER अगर DEBILITATED अवस्था में, नीच अवस्था में प्लेस्ड हो तो वो किस तरह से व्यक्ति के जीवन को प्रभावित कर सकता है। या दूसरे शब्दों में हम ये भी कह सकते हैं कि अगर बृहस्पति ग्रह birthchart में मकर राशि में प्लेस्ड है, कैप्रिकॉर्न साइन में प्लेस्ड है, दस नंबर की राशि में, तो वो किस तरह से व्यक्ति के जीवन को प्रभावित कर सकता है। तो आज के इस वीडियो में हम इसी विषय पर चर्चा करने वाले हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं। देखिए, मोस्ट बेनिफिक प्लैनेट समझे जाने वाला बृहस्पति ग्रह कारक है धर्म, स्पिरिचुअलिटी, हायर लर्निंग, गुरु, संतान और हमारे जीवन में प्रॉस्पेरिटी का। तो यदि किसी व्यक्ति के birthchart में बृहस्पति ग्रह अगर नीच अवस्था में प्लेस्ड है तो इस स्थिति का बहुत ही गहराई से एनालिसिस किए जाने की ज़रूरत है। उसके षडबल को बहुत गहराई से चेक किया जाना चाहिए, अष्टक वर्गा पॉइंट्स का बहुत गहराई से एनालिसिस किया जाना चाहिए और इसके साथ ही डी नाइन में नवांश कुंडली में बृहस्पति ग्रह की किस तरह की प्लेसमेंट है उसका भी बहुत गहराई से एनालिसिस किया जाना चाहिए यदि डी वन में बृहस्पति ग्रह नीच अवस्था में प्लेस्ड है तो। तो देखिए, जैसा कि हम जानते हैं कि बृहस्पति ग्रह कारक है विवाह और संतान का, तो यदि बृहस्पति ग्रह किसी व्यक्ति के birthchart में DEBILITATED अवस्था में प्लेस्ड होगा, नीच अवस्था में प्लेस्ड होगा, तो जाहिर है कि वो कैप्रिकॉर्न साइन में होगा, मकर राशि में होगा। तो मकर राशि के जो स्वामी हैं वो शनिदेव माने जाते हैं। तो इस तरह की जो प्लेसमेंट है वो व्यक्ति को बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल अप्रोच देती है जीवन में। तो यदि किसी व्यक्ति के birthchart में बृहस्पति ग्रह मकर राशि में प्लेस्ड है और उसके ऊपर पाप ग्रहों का प्रभाव भी है, तो इस स्थिति में व्यक्ति जब भी विवाह करना चाहेगा तो उसकी जो प्रायोरिटी है वो फाइनेंशियल सिक्योरिटी, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी और सिक्योरिटी होगी, और जो एक पैशनेट रिलेशनशिप की जो चाह है वो उसका स्थान जो है वो बाद में आता है। तो इस तरह से नीच अवस्था में बृहस्पति यदि birthchart में प्लेस्ड हो तो व्यक्ति को बहुत ही प्रैक्टिकल और लॉजिकल अप्रोच देता है। तो इस तरह की प्लेसमेंट यदि birthchart में हो तो व्यक्ति को विवाह से संबंधित मैटर्स में देरी और दिक्कतों का सामना भी करना पड़ सकता है। तो इसी तरह से बृहस्पति ग्रह संतान का कारक भी माना जाता है। तो यदि बृहस्पति ग्रह birthchart में नीच अवस्था में है और उसके ऊपर पाप ग्रहों का प्रभाव भी है तो व्यक्ति को संतान से संबंधित मैटर्स में भी देरी और दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। और अगर हम हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो DEBILITATED बृहस्पति के ऊपर यदि पाप ग्रहों का अत्यधिक प्रभाव हो तो इस स्थिति में व्यक्ति को डाइजेस्टिव सिस्टम से संबंधित, पेट से संबंधित प्रॉब्लम्स होने की संभावना जो है वो रह सकती है। तो बृहस्पति ग्रह अगर birthchart में नीच अवस्था में प्लेस्ड हो तो उसके बारे में मैं एक इंटरेस्टिंग बात भी ज़रूर शेयर करना चाहूँगी कि देखिए, अगर बृहस्पति ग्रह birthchart में नीच अवस्था में प्लेस्ड है और उसके ऊपर दूसरे पाप ग्रहों का प्रभाव है या वो पाप ग्रहों के साथ है, तो इस स्थिति में ऐसे व्यक्ति जब भी कोई मंत्र साधना करेंगे या मंत्रोच्चारण करेंगे तो उनका जो ज़्यादा फोकस है वो मंत्रों की संख्या पर रहता है, उसकी गिनती पर रहता है कि उन्होंने जो डेली टारगेट जो सोच रखा है कि इतनी इतना मंत्रोच्चारण प्रतिदिन किया जाना है उनके द्वारा, तो उनका सारा फोकस जो है वो उसी के ऊपर रहता है। तो इसके विपरीत अगर बृहस्पति ग्रह birthchart में एग्जॉल्टेड है, उच्च अवस्था में प्लेस्ड है, तो जाहिर है कि वो कैंसर साइन में होगा, कर्क राशि में होगा। तो जो कैंसर साइन है वो रिप्रेजेंट करता है इमोशंस को और जल तत्व को। तो इसे हम इस तरह से भी समझ सकते हैं कि देखिए, जब भी हम कोई मंत्र साधना या मंत्रोच्चारण एक बहुत ही स्पिरिचुअल और इमोशनल एनवायरनमेंट में करते हैं तो उसके अधिक प्रभावशाली होने की संभावना हमेशा रहती है। तो श्रद्धा भाव से किया गया मंत्र जप, मंत्रोच्चारण भले ही वो कम संख्या में ही क्यों ना हो, यदि वो श्रद्धा भाव से किया जाता है तो उसके अधिक अच्छे रिजल्ट हमें जीवन में हमेशा प्राप्त होने की संभावना रहती है। देखिए, जब भी किसी व्यक्ति के birthchart में बृहस्पति ग्रह के ऊपर पाप ग्रहों का प्रभाव हो तो उस स्थिति में व्यक्ति जब भी मंत्र साधना करे या मंत्रोच्चारण करे तो उसका जो है ज़्यादा फोकस मंत्रोच्चारण की गिनती पर नहीं होना चाहिए, बल्कि उसे श्रद्धा भाव से जो है मंत्रोच्चारण करना चाहिए, मंत्र साधना करनी चाहिए। और इससे जो है JUPITER की पॉजिटिव एनर्जी को एनहेंस करने में बहुत मदद मिल सकती है। तो आगे मैं कहना चाहूँगी कि बृहस्पति का जो डीपेस्ट डेबिलिटेशन पॉइंट है वो मकर राशि में पाँच डिग्री पर माना जाता है, जो कि उत्तराषाढ़ा नक्षत्र में आता है। तो विंशोत्तरी महादशा सिस्टम के अनुसार उत्तराषाढ़ा नक्षत्र का जो स्वामी ग्रह है वो सूर्य को माना जाता है। तो जब भी birthchart में बृहस्पति ग्रह डीपेस्ट डेबिलिटेशन पॉइंट के करीब हो तो उस स्थिति में ये इस ओर इंडिकेट करता है कि व्यक्ति को जीवन में सोल प्यूरिफिकेशन की ज़रूरत है, आत्मशुद्धि की ज़रूरत है। तो इसी तरह से जब भी किसी व्यक्ति के birthchart में बृहस्पति ग्रह DEBILITATED हो, नीच अवस्था में मकर राशि में प्लेस्ड हो और उसके ऊपर पाप ग्रहों का भी प्रभाव हो, तो इस स्थिति में ये व्यक्ति को जीवन में एक इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट भी दे सकता है। परस्पर विरोधी विचार विचारों का एक अंतर्द्वंद्व दे सकता है उस भाव से संबंधित चीज़ों में जिस भाव में नीच बृहस्पति जो है वो प्लेस्ड है। तो इसे हम एक एग्जाम्पल के माध्यम से भी समझ सकते हैं कि मान लीजिए किसी व्यक्ति के birthchart में तीसरे भाव में बृहस्पति ग्रह दस नंबर की राशि में कैप्रिकॉर्न साइन में प्लेस्ड है और उसके ऊपर पाप ग्रहों का प्रभाव भी है, तो इस स्थिति में तीसरा भाव क्योंकि सिबलिंग्स को भी रिप्रेजेंट करता है, भाई बहन को रिप्रेजेंट करता है, तो व्यक्ति के जीवन में अपने भाई बहन से रिश्तों को लेकर एक परस्पर विरोधी विचारों का एक अंतर्द्वंद्व जो है, एक इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट जो है वो हमेशा रह सकता है। और इसके साथ ही मैं ये भी कहना चाहूँगी कि JUPITER अगर birthchart में कैप्रिकॉर्न साइन में प्लेस्ड है, मकर राशि में प्लेस्ड है, तो ये व्यक्ति को जीवन में एक और तरह का जो इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट दे सकता है और वो है स्पिरिचुअलिटी और मटेरियलिज्म के बीच में। तो देखिए, बृहस्पति ग्रह जहाँ एक और धर्म और स्पिरिचुअलिटी और हायर लर्निंग को रिप्रेजेंट करता है, तो दूसरी ओर जो मकर राशि है वो एक बहुत ही प्रैक्टिकल राशि मानी जाती है। मकर राशि का एनवायरनमेंट जो है वो बहुत प्रैक्टिकल माना जाता है। तो जब भी बृहस्पति ग्रह मकर राशि में प्लेस्ड होगा तो व्यक्ति की जो जीवन के प्रति अप्रोच है वो बहुत ही प्रैक्टिकल और लॉजिकल हो सकती है, क्योंकि मकर राशि जो है वो एक पृथ्वी तत्व की राशि मानी जाती है। तो यहाँ पर यदि व्यक्ति के जीवन में इस तरह का इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट है बृहस्पति नीच की वजह से, तो और इसके साथ ही यदि शनि ग्रह के द्वारा बृहस्पति का नीच भंग भी birthchart में हमें दिखाई देता है, तो इस स्थिति में DEBILITATED बृहस्पति की वजह से व्यक्ति के जीवन में जो भी प्रॉब्लम्स हैं उन सभी को व्यक्ति यदि कोशिश करे तो इस बात की प्रबल संभावना है कि वो उन सभी प्रॉब्लम्स को जीवन में ओवरकम कर सकता है। तो यदि किसी व्यक्ति के birthchart में बृहस्पति ग्रह नीच अवस्था में प्लेस्ड है और शनि के द्वारा उसका नीच भंग यदि हो, तो इस स्थिति में व्यक्ति अपने कंसिस्टेंट एफर्ट्स और हार्ड वर्क के द्वारा जीवन में नई ऊंचाइयों को छू सकता है, ऐसी क्षमता ये प्लेसमेंट देती है। तो आखिर में मैं कहना चाहूँगी कि अगर बृहस्पति ग्रह birthchart में नीच अवस्था में प्लेस्ड है तो उसकी पॉजिटिव एनर्जी को एनहेंस करने के लिए गजेंद्र मोक्ष का पाठ विशेष रूप से फलदायी हो सकता है। और जैसा कि हम जानते हैं कि बृहस्पति ग्रह एक सात्विक एनर्जी वाला ग्रह माना जाता है और यदि birthchart में JUPITER नीच अवस्था में प्लेस्ड है तो व्यक्ति को अपने घर में पड़ी सभी तामसिक एनर्जी वाली चीज़ों को हटा देना चाहिए और इस तरह से उसको JUPITER की, बृहस्पति की पॉजिटिव एनर्जी को एनहेंस करने में बहुत मदद मिल सकती है। और इसके साथ ही व्यक्ति को गरीब बच्चों की पढ़ाई में भी मदद ज़रूर करनी चाहिए, जिस भी तरह से वो कर पाए। तो इस तरह से इन छोटी-छोटी चीज़ों को जीवन में अपनाकर हम बृहस्पति की पॉजिटिव एनर्जी को एनहेंस कर सकते हैं। तो ये था मेरा छोटा सा विश्लेषण। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे वीडियो को लाइक करें। हरे कृष्णा।